हालो फ्रेंड्स वेलकम टुरिक्यादिस क्लासेश फ्रेंड्स मैंने इस व्यूडियो में आपको कुछ सामान ये चिन्न के बारे में बताने ये कोशिश की है जैसा कि आप जानते हैं वाटसाइप पैसबुक ट्यूटर एवरिवेर आप इन सिंबल्स को यूज करते हैं तो आ मिलते हैं कुछ सेंबल्स मिलते हैं तो आई जान लेते हैं उनको क्या-क्या कहते हैं अगर आप न्यू है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बैस जरूरान कर लें ऐसे ही महतुपूर्ण वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए तो जो आइर होता है इन सरकील तो उसे हम कहते है ग्रेश्टरडρω्डरेडमार्क सिंबल तो हम यह जो आप मार्क्स देख रहे हैं एक मार्क है और T.M. अपने बहुत सारे जगाओं पर देखा होगा T.M. या ट्रेड मार्क सिंबल होता है ये Next, Cross. पता ही होगा ये Cross का सिंबल है Ditto. ये इसको कहते हैं Ditto. यानि जो inverted comma में बंद होता है उसे कहते हैं Ditto. Next, Ampersand. बहुत से लोग and भी बोलते हैं इसको जो हम अपने रिटन में यूज करते हैं रिटन इंग्लिश में and का यूज करते हैं तो इसे बोलते हैं Ampersand या फिर and Next है Slash या इसको हम स्ट्रोक भी बोलते हैं Dollar, Dollar का sign तो आपने जानते ही होंगे आप already Plus and ये Times इसे हम कहते हैं Times यानि Multiplication divided by degrees इसे कहते हैं degrees feet and ये है at और ये जो star आपने देखा बना होता है ये star टाइप में चोटा सा इसे कहते हैं Asterisk या फिर star Asterisk Asterisk star और ये आप dots देख रहे हैं जो dots इसे कहते है ellipsis या dots and next pound का निसान है pound जैसे आपने डॉलर का निशान देखा ये pound का निशान है और आगे बढ़ेंगे माइनस ये माइनस का निशान है ये है by जैसे आपको कहना हो the room is 8 by 10 equals this is equals inches inches ये double आपके थोड़ा से inches का form होता है double जो coated होता है and point और ये percent I hope आपको video पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो subscribe और like जरूर कर लें और share करते हैं मिलते कुछ नए topics के साथ अपते के लिए take care bye bye